हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम आपके लिए BSOC 131 समाजशास्त्र का परिचय यानी सोशोलॉजी का आप जो फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं उसमें आपकी जो बुक है BSOC 131, इसके आपके प्रीवियस ईयर के question paper, important question paper लेकर के आ गए हैं, जो कि आपकी आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है और बहुत ही ज़्यादा आपके लिए कारगर सिद्ध होगा। अगर आप इन सभी क्वेश्चनों को करके जाते हैं तो आप अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छे नंबर गेन कर पाएंगे। तो जितने भी मैं क्वेश्चन आपको बताऊंगा, इन सभी क्वेश्चनों को आपको पढ़ करके जाना है, रीड करके जाना है और इनकी प्रिपरेशन करके जानी है। तो सबसे पहले बोलूँगा, जितने मैं क्वेश्चन बताऊंगा आप इन्हें इत-, अपनी नोटबुक में लिख लीजिए और फिर इनकी प्रिपरेशन करके आपको एग्जाम में जाना है। अगर इन सभी क्वेश्चनों की अगर आप प्रिपरेशन करके जाएंगे तो आपके एग्जाम में बहुत ही अच्छे मार्क्स आएंगे और आप, आप सभी लोग अच्छे मार्क्स से अपने इस एग्जाम को पास कर लेंगे। आपको किसी भी प्रकार की समस्या और परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो मेरी तरफ से आप सभी को आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आशा करता हूं कि आप सभी अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छे नंबर प्राप्त करेंगे। तो देखिए, हम स-, क्वेश्चनों के बारे में चलते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन हैं। सभी के सभी क्वेश्चन दोस्तों 20 नंबर के हैं, सभी के सभी क्वेश्चन 20 नंबर के रहेंगे। तो आप इनको 20 नंबर के अकॉर्डिंग इनकी प्रिपरेशन करना है। जो आपका एग्जाम का फॉर्मेट रहेगा उसमें आपको 8 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सभी के सभी 20 नंबर के रहते हैं और ओनली 5 ही क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करना पड़ेगा। 3 घंटे का एग्जाम होगा। कितना दोस्तों? 3 घंटे का एग्जाम होगा और 100 नंबर का एग्जाम होगा। ओनली 5 क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करने पड़ेंगे और 500 वर्ड लिमिट इसमें रखी जाती है। तो आप इस इनके क्वेश्चनों का आंसर आप 5 पेज में लिख सकते हैं। आगे पीछे मिला करके मैं पेज को काउंट करके बता रहा हूं। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन कौन-कौन से हैं दोस्तों। सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इन सभी क्वेश्चनों को आपको करके जाना है। तो देखिए, हमारा जो पहला क्वेश्चन है, अ, फर्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइएगा। फर्स्ट क्वेश्चन जो मैंने आपको दिया है, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सामाजिक और आर्थिक परिवर्तनों ने 19वीं शताब्दी में यूरोपीय समाज को प्रभावित किया, चर्चा की। यानी सामाजिक और आर्थिक जो परिवर्तन हो रहे थे 19वीं शताब्दी में यूरोपीय समाज को उसने किस प्रकार प्रभावित किया, ये आपको बताना पड़ेगा। ये हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट रहेगा, हमारा 20 नंबर का रहेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, समाजशास्त्र के उद्भव पर टिप्पणी कीजिए। यानी समाजशास्त्र जो है, यानी जो सोशोलॉजी है, उसकी शुरुआत कैसे हुई, उसका उद्भव कैसे हुआ, वो आपका बताना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड रहेगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर हम थर्ड पर चलते हैं। जो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है, समाजशास्त्र का सिद्धांत का उदय किस प्रकार, यानी समाजशास्त्र का जो सिद्धांत है या कह सकते हैं उसकी जो थ्योरी है, यानी समाजशास्त्र का जो सिद्धांत है आपको सिद्धांत बताना पड़ेगा, इसका उद्भव यानी इसकी शुरुआत या स्टार्टिंग इसकी किस प्रकार हुई है। ये आपका तीसरा क्वेश्चन रहेगा। ये भी 20 नंबर के क्वेश्चन रहेंगे, सभी के सभी क्वेश्चन 20 नंबर के हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका जो फोर्थ रहेगा, समाजशास्त्र एवं मानव विज्ञान की प्रकृति की चर्चा कीजिए, यानी समाजशास्त्र और मानव विज्ञान की प्रकृति यानी उसका नेचर कैसा है, आपको प्रकृति बतानी पड़ेगी। ये भी आपके लिए क्या रहेगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना रहेगा दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, मानव विज्ञान का उद्भव एवं इतिहास बताओ, यानी मानव विज्ञान का उद्भव किस प्रकार हुआ और इसका इतिहास किस प्रकार, यानी मानव विज्ञान की आपको स्टार्टिंग बतानी पड़ेगी और इसकी हिस्ट्री किस प्रकार, यानी इसका इतिहास किस प्रकार है, ये आपको बताना पड़ेगा। ये क्वेश्चन आपके लिए क्या रहेगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है दोस्तों, क्वेश्चन क्या है दोस्तों, समाजशास्त्र एवं मानव विज्ञान के मध्य समानताएं बताइए। दोस्तों कौन सा क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, समाजशास्त्र एवं मानव विज्ञान के मध्य समानताएं बताइए। समाजशास्त्र और जो मानव विज्ञान है उन दोनों में क्या क्या सिमिलरिटी है, आपको सिमिलरिटी बतानी है, उनमें समानताएं बतानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन दो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है समाजशास्त्र और मानव विज्ञान का अंतर संबंध बताओ। समाजशास्त्र और मानव विज्ञान में किस प्रकार का अंतर संबंध है, यानी एक दूसरे से किस तरह अंतर संबंध है वो आपको बताना पड़ेगा। हमारा नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है समाजशास्त्रीय उपकरण कौन कौन से हैं। समाजशास्त्र के जो उपकरण यानी जो टूल हैं वो कौन कौन से हैं उनके बारे में बताना पड़ेगा और इनको आपको हेडिंग बना करके लिखनी पड़ेगी। जितने भी मैंने क्वेश्चन बोले हैं सभी के सभी 20 नंबर के, आगे आगे वाले सभी क्वेश्चन वो भी 20 नंबर के रहेंगे, सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, सामाजिक मनोविज्ञान का ऐतिहासिक विकास की व्याख्या कीजिए। सामाजिक मनोविज्ञान का ऐतिहासिक विकास की व्याख्या कीजिए दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा समाजशास्त्रीय सामाजिक मनोविज्ञान का महत्व लिखे। समाजशास्त्रीय सामाजिक मनोविज्ञान का महत्व लिखे। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा समाजशास्त्र और इतिहास का, समाजशास्त्र और इतिहास का संबंध क्या है, इसको परिभाषित कीजिए, यानी इसकी परिभाषा बताओ और इसमें अंतर बताने। समाजशास्त्र और इतिहास क्या होता है, क्या अर्थ बताइए, या इन दोनों में संबंध क्या है, या आपको इसमें अंतर यानी डिफरेंस आपको बताना पड़ेगा। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखिए, समाजशास्त्र का अर्थशास्त्र का संबंध क्या है, यानी समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र यानी सोशोलॉजी और इकोनॉमिक्स में संबंध क्या है, इसकी परिभाषा क्या, समानता और अंतर इसमें किस प्रकार का है, यानी सोशोलॉजी और इकोनॉमिक्स में यानी समाजशास्त्र और शास्त्र में क्या समानताएं हैं, क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है और इसकी परिभाषा आपको बताना पड़ेगा। ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्थिक समाजशास्त्र का इतिहास का उद्भव पर चर्चा, यानी आर्थिक यानी जो समाजशास्त्र है उसकी शुरुआत कैसे हुई उसको आपको बताना पड़ेगा, स्टार्टिंग कैसे हुई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा समाजशास्त्र तथा अर्थशास्त्र की सामान्य समस्याएं बताओ। समाजशास्त्र तथा अर्थशास्त्र की क्या बतानी है आपको, सामान्य समस्याएं यानी इसमें कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स होती हैं वो आपको बताना पड़ेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा राजनीतिक विज्ञान और समाजशास्त्र क्या है, यानी पॉलिटिकल साइंस और सोशियोलॉजी में किस प्रकार अंतर संबंध है या किस प्रकार की दोनों में सिमिलरिटी है, या अर्थ और परिभाषा ये आपको बताना पड़ेगा। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना रहेगा, ये भी क्या रहेगा आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है राजनीतिक समाजशास्त्र में इस्तेमाल की जाने वाली अवधारणाएं, यानी राजनीतिक समाजशास्त्र में कौन-कौन सी अवधारणाएं यानी अप्रोच कौन-कौन सी हैं, कौन-कौन सी अप्रोच हमें इसमें आती हैं, उन सारी अप्रोच के बारे में आपको क्या बताना पड़ेगा, यहाँ पर लिखना पड़ेगा दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा संस्कृति की विशेषता, यानी संस्कृति क्या होती है, उस संस्कृति की यानी हमारी जो संस्कृति होती है उसके बारे में आपको बताना पड़ेगा। और अगला हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा सांस्कृतिक परिवर्तन बताओ, यानी सांस्कृतिक परिवर्तन क्या होते हैं, कैसे होते हैं और किस प्रकार के होते हैं, ये आपको बताना पड़ेगा। ये भी ये जितने भी क्वेश्चन रहेंगे सांस्कृतिक से, ये सारे के सारे क्वेश्चन क्या रहेंगे आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा सांस्कृतिक कट्टरता क्या होती है, यानी धर्म को लेकर के या संस्कृति को लेकर के जो कट्टर, जैसे धार्मिक कट्टरता होती उसी प्रकार के सांस्कृतिक कट्टरता। संस्कृति का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए खान पान है, पहनावा है, रहन सहन है, रीति रिवाज है, ये हमारी संस्कृति है। इनको लेकर के भी हमें कंट्रियों में और समाज में कट्टरता देखने को मिलती है, यानी समाज में देख वो कट्टरता किस प्रकार की वो आपको बतानी पड़ेगी। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा सांस्कृतिक विविधता, यानी हम एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति में जो क्या विविधता दो अंतर जो हमें देखने को मिलता है वह किस प्रकार का होता है उसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा समूह वर्गीकरण का आधार बताओ, यानी समूहों का जब वर्गीकरण किया गया है वह किस आधार पे किया गया है ये भी बताना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा सामाजिक समूह की परिभाषा और समुदाय विशेषताएं, यानी सामाजिक समूह क्या होता है उसका अर्थ बताए, उसकी परिभाषा और सामाजिक समुदाय क्या होता है उसकी विशेषताएं आपको बताना पड़ेगा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों सामाजिक समूह और सामाजिक सामुदायिक मतभेद क्या होते हैं, यानी सामाजिक समूह में सामुदायिक मतभेद क्या होते हैं ये आपको बताना पड़ेगा, ये भी आप, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों संगठनों को संगठनों से संबंधित दृष्टिकोण, यानी जो संगठन होते हैं उनसे दृष्टिकोण किस प्रकार के हैं वो भी आपको, यानी संगठनात्मक दृष्टिकोण कैसे हैं वो आपको बता। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों संगठनों का वर्गीकरण की, यानी संगठन कितने प्रकार के हैं, कितने टाइप के हैं वो आपको बताने, यानी संगठनों का वर्गीकरण कीजिए। क्या रहेगा दोस्तों हमारा संगठनों का वर्गीकरण कीजिए, या संगठनों का वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है ये भी आपके लिए क्या रहेगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो रहेगा दोस्तों संस्था संस्थान क्या होता है, यानी संस्थानों के बारे में बताइए, वो आपको बताना है संस्थान क्या होता है आपको बताना पड़ेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों पारिस्थितिकी की अवधारणा बताओ, यानी पारिस्थितिकी क्या होती है उसकी अवधारणा है, यानी उसकी अप्रोच या उसकी क्या है आपको बताना। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा दोस्तों, भूमिका की अवधारणा बताओ, यानी भूमिका क्या होती है, भूमिका के बारे में आपको बताना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रहा भूमिकाओं का वर्गीकरण कीजिए, यानी अलग अलग जो चीज़ें बताई गई उनका वर्गीकरण, यानी वर्गीकरण मतलब बंटवारा, अलग अलग प्रकार की जो भूमिकाएं होती है वो आपको बताना पड़ेगा। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों समाजीकरण का अर्थ व परिभाषा लिखे, समाजीकरण क्या होता है उसका अर्थ बताइए या उसकी परिभाषा बताइए। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसके बाद जो हमारा क्वेश्चन है समाजीकरण के प्रकार लिखो, यानी समाज के समाज को किस प्रकार से अलग अलग बांटा गया, यानी समाजीकरण क्या होता है उसको आपको क्वेश्चन बन, यानी समाजीकरण किस प्रकार से होता है, कैसे होता है, वो आपको समाजीकरण के बारे में यहाँ पर पूरा लिखना पड़ेगा, या आपको पूरा बताना पड़ेगा दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा दोस्तों, समाजीकरण का माध्यम कौन कौन, यानी समाजीकरण का माध्यम या माध्यम कौन कौन से हैं वो आपको बताना पड़ेगा। वह समाजीकरण जो होता है वह उस किस प्रकार का माध्यम होता है, समाजीकरण के बारे में आपको पूरा इसमें बताना पड़ेगा। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रत्यक्षवाद से प्रकार्यवाद क्या होता है, यानी प्रत्यक्षवाद क्या होता है या प्रकार्यवाद क्या होता है, उसके बारे में बताना पड़ेगा दोस्तों। ये भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सामाजिक नियंत्रण की परिभाषा, परिभाषा बताओ या परिभाषित कीजिए, यानी सामाजिक नियंत्रण क्या होता है उसको आप क्या करना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा, उसको परिभाषित करने के बारे में पूछा गया दोस्तों। अगला जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो मैं आपको बताऊंगा, लिखा नहीं है परंतु मैं बता देता हूं, सांप्रदायिकता क्या होती है, सांप्रदायिकता क्या होती है या सांप्रदायिकता क्या है ये आपको बताना पड़ेगा। इसको करके जरूर जाइएगा, सांप्रदायिकता के बारे में पढ़ के जरूर जाना कि सांप्रदायिकता क्या होती है और सांप्रदायिकता से रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो आपको सांप्रदायिकता क्या होती है, सांप्रदायिकता बताइए, या सांप्रदायिकता कितने प्रकार की होती है, या सांप्रदायिकता का सांप्रदायिकता चीज क्या होती है, या सांप्रदायिकता को परिभाषित कीजिए, अर्थ बताइए। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो इसको भी आप सांप्रदायिकता क्या होती है इसको भी आप पढ़ के जाइएगा, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। सांप्रदायिकता से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है उन सभी क्वेश्चनों को क्या करना है आपको कंप्लीट कर लेना। और जो मैंने यहाँ पर अभी आपको जितने भी क्वेश्चन बताए हैं इन क्वेश्चनों को भी आपको क्या करना है कंप्लीट कर लेना। जितना मैंने क्वेश्चन बताए हैं सांप्रदायिकता से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उनको कंप्लीट कर लेना है। और ये जितने भी मैंने आपको क्वेश्चन लिख के दिए इन सभी क्वेश्चनों को भी क्या करना है आपको कंप्लीट कर लेना। इन सभी क्वेश्चनों को अगर आप कंप्लीट करके जाएंगे तो आप अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स को गेन कर सकते हैं। आने वाले एग्जाम के लिए ये सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको पढ़ के जाइए और इनको नोटबुक में नोट डाउन कीजिए। आने वाली परीक्षाओं के लिए आप सभी का बहुत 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 शुभकामनाएं। और मैं बोलूँगा कि वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। टेंशन मत लेना किसी प्रकार की, आपका एग्जाम अच्छे से हो जाएगा, आप सभी लोग पास हो जाएंगे, ऐसी मेरी उम्मीद है या मैं आपसे ऐसा एक्सेप्ट कर रहा हूँ। अच्छे से अच्छे नंबर लेकर के आना, टेंशन मत लेना, IGNOU में टेंशन लेने वाली बात नहीं, आप सभी एग्जाम में अच्छे से अच्छे गेन कर लेंगे। इतना जरूर कह सकता हूँ, इतने सभी जितने मैंने क्वेश्चन बताए हैं अगर आप इतना पढ़ लेंगे और इतना आप जाके लिख देंगे तो आप आराम से पास हो जाएंगे, आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। ठीक है, तो वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर हमारा वीडियो कुछ अच्छा लगा हो या आपको कोई जानकारी मिली होगी तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे, हमारे चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ही आप फॉरवर्ड कर सकते हो और आप अध्ययन Education Centre के बारे में आप अपने दोस्तों को भी बता सकते हो, जहाँ पर बहुत प्रकार की क्लासेस चल रही है, हम आपको वहाँ पर कई सारी क्लासेस और कई प्रकार की हम आपको हेल्प भी दे रहे हैं। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।